हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी का EXAM ACADEMY के इस इंफॉर्मेशनल प्लेटफॉर्म पर, जहां हम आप सभी तक भारत के किसी भी यूनिवर्सिटी, चाहे वो Central University हो या स्टेट की यूनिवर्सिटी हो या फिर कोई नेशनल इंस्टीट्यूशन हो, अगर यहाँ से असिस्टेंट प्रोफेसर से रिलेटेड किसी भी तरीके का कोई रिक्रूटमेंट निकल कर आता है तो उसका इन्फॉर्मेशन हम VIDEO के माध्यम से आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहते हैं। आज हम इस VIDEO में बात करेंगे UNIVERSITY OF DELHI की एक एफिलिएटेड कॉलेज जिसे सत्यवर्ती महाविद्यालय के नाम से जाना जाता है। इस, इस कॉलेज से एक रिक्रूटमेंट निकल कर आया हुआ है जिस पर आप सभी को फॉर्म अप्लाई करने के लिए इनवाइट किया गया है। assistant professor का पोस्ट है, तो हम आज इस टॉपिक पर ही डिस्कस करने वाले हैं क्योंकि यहाँ पर assistant professor के लिए वेरियस डिपार्टमेंट में एप्लीकेशन मांगे गए हैं। हम यहाँ पर देखेंगे कितनी सीटों पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं, एप्लीकेशन फ़ीस के ऊपर बात करेंगे, साथ ही साथ फॉर्म को अप्लाई करने का जो लास्ट डेट है, इन सभी चीज़ों को VIDEO में स्टेप बाय स्टेप समझने का प्रयास करेंगे। तो जो लोग चैनल पर नए हैं या जिन लोगों ने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है, कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर दें, क्योंकि EXAM ACADEMY आप सभी तक टीचिंग से रिलेटेड जो रिक्रूटमेंट रहते हैं उनका इन्फॉर्मेशन पहुंचाने का प्रयास करता रहता है। तो यहाँ हम देख लेते हैं सत्यवर्ती महाविद्यालय में जो नोटिफिकेशन है उसमें क्या मेंशन किए गए हैं। तो सबसे पहले आप देख सकते हैं 7 अक्टूबर 2024 को इन्होंने अपने ऑफिशियल वेबसाइट पर नोटिफिकेशन मेंशन किया हुआ है। हर एक सब्जेक्ट के लिए अलग नोटिफिकेशन यहाँ पर मेंशन किए गए हैं। आप जिस भी सब्जेक्ट के लिए फॉर्म अप्लाई करेंगे उसका नोटिफिकेशन आपको अलग से देखने को मिल जाएंगे। तो 7 अक्टूबर में इन्होंने गेस्ट फैकल्टीज से रिलेटेड एक नोटिफिकेशन मेंशन है जिसमें बताया गया है कि यहाँ पर assistant professor के पोस्ट पर आप फॉर्म अप्लाई करने के लिए इनवाइटेड हैं। आप यहाँ पर पॉलिटिकल साइंस के सब्जेक्ट में फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। टोटल यहाँ पर 6 सीटों के लिए एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं, जिसमें एससी कैटेगरीज के लिए 2 सीटें आरक्षित की गई हैं, ओबीसी के लिए 2 सीटें आरक्षित की गई हैं और यहाँ पर ईडब्ल्यूएस कैंडिडेट के लिए 2 सीटें आरक्षित की गई हैं। सबसे अच्छी बात यह है कि यहाँ आप अगर फॉर्म अप्लाई कर रहे हैं कर रहे हैं तो यहाँ पर आपका किसी भी तरीके का रिटेन एग्ज़ाम नहीं लिया जाएगा, सिर्फ और सिर्फ आपको अपना इंटरव्यू देना है और जो लोग इंटरव्यू में क्वालिफाइड होंगे उन्हें यहाँ पर अपॉइंट कर लिया जाएगा। यहाँ पर इसी नोटिफिकेशन के अंदर आपको एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया जो गेस्ट फैकल्टीज से रिलेटेड है उसके बारे में इंफॉर्मेशन मेंशन है। आप यूजीसी का रेगुलेशन 2018 का आप लोगों को अच्छे से रीड कर लेना है, इसके अकॉर्डिंग ही यहाँ पर क्वालिफिकेशन मांगे जा रहे हैं। बेसिक जो क्वालिफिकेशन होते हैं उसमें रिलेटेड सब्जेक्ट में आपके पास मास्टर्स हो, साथ ही साथ आप लोगों ने नेट क्वालिफाई किया हुआ हो या आपने सेट क्वालिफाई किया हुआ है या फिर आपकी जो PHD है वो कंप्लीट है। मास्टर्स के साथ इनमें से कोई एक भी क्वालिफिकेशन अगर आपके पास रहेंगे आप एलिजिबल रहेंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। हमारा जो अगला रिक्रूटमेंट है इस कॉलेज से वो भी सात अक्टूबर को ही पब्लिश किया गया है और सेम प्रोसेस यहाँ पर एग्जामिनेशन के होने वाले हैं। जो सीटें निकल कर आई हुई हैं वो डिपार्टमेंट ऑफ कॉमर्स से निकल कर आया हुआ है। यहाँ पर टोटल दो सीटों पर एप्लीकेशन मांगे जा रहे हैं, जिसमें ई डब्ल्यू एस के कैंडिडेट जो हैं उनके लिए सीटें आरक्षित की गई है। सिलेक्शन का प्रोसेस और जो क्वालिफिकेशन है वो यहाँ पर वही है जो ऊपर के पोस्ट पर मांगे गए थे। रिलेटेड सब्जेक्ट में आपका मास्टर्स 55% मार्क्स के साथ पास आउट होना ज़रूरी है। नेट, स्लेट और पीएचडी आपके पास है, आप एलिजिबल रहेंगे फॉर्म को अप्लाई करने के लिए। इसके बाद आपको इसी यूनिवर्सिटी में सात अक्टूबर के डेट में ही एक और नोटिफिकेशन देखने को मिल जाएगा, जिसमें गेस्ट फैकल्टीज़ में ही डिपार्टमेंट ऑफ इंग्लिश के लिए एप्लीकेशन मांगे गए हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर। टोटल दो सीटें हैं और ये सीटें एससी कैटेगरीज के लिए निकल कर आई हुई हैं। आगे जो यहाँ पर एप्लीकेशन मांगा गया है वो सात अक्टूबर को ही इसका नोटिफिकेशन पब्लिश। यहाँ पर हिंदी डिपार्टमेंट के लिए चार सीटों पर एप्लीकेशन मांगे गए हैं असिस्टेंट प्रोफेसर के लिए। दो सीटें जनरल कैंडिडेट के लिए है, वहीं दो सीटें एससी कैटेगरीज के लिए यहाँ पर रखे गए हैं। उसके बाद यहाँ पर हमारा अगला जो नोटिफिकेशन है वो तीन अक्टूबर 2024 को इनके ऑफिशियल वेबसाइट पर मेंशन किया गया था, जिसमें इन्होंने इकोनॉमिक्स के लिए एप्लीकेशन मांगा हुआ है। टोटल दो सीटें हैं, इसमें ओबीसी कैंडिडेट फॉर्म अप्लाई कर सकते हैं। तो यहाँ पर पांच नोटिफिकेशन इस कॉलेज से पब्लिश किया गया है, जिसमें असिस्टेंट प्रोफेसर के पोस्ट पर फॉर्म अप्लाई करने के लिए आप सभी को इनवाइट किया गया है। सारे पोस्ट यहाँ पर कॉन्ट्रेक्चुअल बेसिस है, इंटरव्यू के माध्यम से यहाँ पर आप लोगों का सिलेक्शन होना है। यहाँ पर आप देख सकते हैं हर एक नोटिफिकेशन में इन्होंने इंटरव्यू की टाइमिंग भी मेंशन की हुई है। 18 अक्टूबर 2024 को यहाँ तीन बजे के करीब में प्रिंसिपल्स ऑफिस में आपको इनवाइट किया गया है आपके इंटरव्यू के लिए। आप हर नोटिफिकेशन में इस चीज़ को चेक कर लेंगे। किसी नोटिफिकेशन में 16 अक्टूबर को बुलाया गया है, किसी में 18 अक्टूबर, किसी में 14 अक्टूबर और किसी किसी में यहाँ पर 15 अक्टूबर के डेट में आप लोगों को इंटरव्यू के टाइमिंग पर बुलाया गया है। तो जो लोग भी फॉर्म अप्लाई करना चाहते हैं वो लोग इसके लास्ट डेट से पहले फॉर्म अप्लाई कर लें। तो इस वीडियो में इतना ही। इस तरीके के और भी इंफॉर्मेशन हम आप लोगों तक पहुंचाने का प्रयास करते रहेंगे। मिलते हैं एक नए वीडियो में नए इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए thank you so much.